हलो दोस्तों हरे कृष्धन तो कैसे आपसब वोप आपसब अच्छे होगे तो भाई आज बहुत अ च्छा दिन है आज है गोवर्दन पूजा मका मब बहुंदया है जल्द जल्दी मठ में जाना तो प्रशाद सफ़े морला कि इस pasta जाके धर्शन निकलते हैं प्रशाद तो भाई मैं कभी नी जोड़ता इसको का कि तो मैं इतना बड़ो हूँ मैं इस कौन पहुंच गया हूँ और भाई भीड आज तो देखो दिख रहे हैं आपको जहां देखो गाड़ियां गाड़ियां और दर्शन करके फटा-फट निकलता हूँ टर्शन करवाने मुझा आपको दर्शन करवाने के लिए तो न रइन हो है hmm अiliśmy toy na हुआ ये ज हripे इसारे गोँ माता ुट्था बनाए हैं नोगामोंति पहले करते हैं प्रीक्रमा है अगर आपकर पॉन आरहा है काँ प्रशाथ यहां पर बिखालू लेकिन यहां पर बोल दिया में रख लेना उन्होंने पोला कि चल रहे दो तरह लिए यहां पर दिखाने पता हूँ निकलता हूं पहले मामू कि पास बस यह पोंचगे मैं यह आप लोग की साथ भी कभी ऐस होते हैं यह तो अगर फोन आता नहीं न बिल्कुल वेले वैठे हो कभी नहीं भोन आएगा और जब बंदा बीजी हो न इतना इतने फोन बजेंगे न इतने फोन बजेंगे न बस मामु का वेटिंग पर तीन चार पून वैसे आगे मेरे को अब इतना काम था ना इतना ज्यादा बीजी था मैं फोन पर फोन पर फोन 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 द्राइब करूँ आ तब फोन पर फोन जब वेले बैठे हुए ने तब नहीं फोन आते चलो भाई बस निकलते हैं जाग लाग र बस पहुची गया वठे मेरे वेट करें एक काट दो पॉन जामनी घड़ा हुआ हूआ है अब भाही लगे ने सारे परशाद खाने जाटिया बहुत तेस्टी अभी एक दो जगा और जाने एक्चली घर में आ रहे हैं फंक्शन शादी है घर पे तो इसलिए भागा दोड़ी कुछ जादे ही हो रही है हमारी लेकिन मैं व्लॉग बटाने बंद नहीं कर रहा हूं तेली की तेली चलिया मूँ चलिये चलो भाई चल देवन अपना चलो आग्याद में अरे किस्टाम शामनू मिलते हैं रहे हैं अब मामू को भी अधी टॉप किया घर लेके गए से बादी वाले टाइम तो यार बहुत ज्यादा फंक्शन होते भाई एक में अखाड जा आएगा क्या अब मैं भी घर निकलता हूं अब ममी को लेकि एक और जगा जाना है तो बस वहां पर जात में खाना ठीक समझा क्यों मैंने बोल दिया था माम होगी माम मैं आओंगा मठ में वर्शात लूँगा और आज थी गवर्धन पुझा आपको मैंने स्टोरी भी बतानी है बहुत ही शॉट में स्टोरी बताता हूं और खतम करता हूं शॉट में एक बार की बात है हुआ क्या यशुदा महिया किचन में पकवान बना रहे होते हैं और कृष्ण मोहन बहुत चोटे से होते हैं साथ साल के वो आते हैं अपनी महिया के पास और बोलते हैं महिया आप क्या बना रहे हो और किन के लिए बना रहे हो तो महिया बोलते हैं वो इंदर देव के लिए बना रहे ह करो इंदर देव की पूजा करने से अच्छा है आप गवर्धन परवत की पूजा करो वो कृष्ण मुहान सारे गाहूं वाला को भी मना लेता है कि जी तरह तो ठीक है तो गाहूं वाले क्या करते हैं इंदर देव की पूजा को साइड में रखते हैं वह नहीं करते वह गवर् गोवर्धन परवत को धारंगर के खड़े हो जाते हैं ये बारिश एक हफते तक चलती है तो इंदर देव बड़े हैरान हो जाते हैं कि एक हफते तक कुछ हुआ नहीं क्या हुआ इंदर देव को पता लगता है कि स्वयम विश्णु ही कृष्ण भगवान है तो उनको अपनी गलती का हैसास हो जाता है तो वो बारिश को रोक देते हैं जैसी वो बारिश को रोकते हैं क्रिश्ण भॉहन परवत को नीचे रख देते हैं और क्रिश्ण भॉहन कहते हैं कि आज से हर साल गोवर्धन परवत की पूजा की जाएगी हर साल गोवर्धन परवत की पूजा की जा हमारे भारत देश में प्रकर्तिक का में जो संतुलन है वो परवत और नदिया ही है तो इसलिए इनका विशेश ठेंक्क्यू करना चाहिए तो चलो गाईज आज का व्लोग यहीं पर एंड करते हैं यहीं पर समापत करते हैं मिलते हैं कल नए व्लोग में तब तक के लिए बाए बाए हरे कृष्णा लाइक शेर सब्सक्राइब प्लीज करते रहना